नमस्कार, आपके साथ मैं Aditi tyagi, आप देख रहे हैं News18 India और मेरे साथ जो पॉलिटिकल शख्सियत है उन्हें किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। हमारे साथ आसाम के मुख्यमंत्री और bjp के fire brand leader Himanta Biswa Sarma हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है, जय हिंद, और टाइम देने के लिए बहुत बहुत आभार भी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले तो सबसे रीसेंट कंट्रोवर्सी जो है, और वो कंट्रोवर्सी जुड़ी है arvind kejriwal के स्टेटमेंट पर। वो ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी ने तो एक तरह का नियम बनाया modi जी ने कि 75 के बाद रिटायरमेंट। वो क्लेम कर रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटेंगे, सितंबर में नरेंद्र modi रिटायरमेंट लेंगे और amit shah जो है वो प्राइम मिनिस्टर के तौर पर टेक ओवर करेंगे।
अब देखिए, आ, पहला बात केजरीवाल का जो भी स्टेटमेंट है आपको देखना पड़ेगा कि वो तिहाड़ से ही आए हैं।
हम्म। हम्म।
You have to balance his mental frame everything, because कोई एक व्यक्ति बावन दिन तिरपन दिन अगर जेल में रहता है और तुरंत आके कोई स्टेटमेंट देते हैं, पहले तो इसको डिस्काउंट करना चाहिए उनका दिमाग की हालत को देखते हुए। लेकिन मुख्यमंत्री है, अब डिस्काउंट करना ठीक नहीं है। मैं ये बताना चाहता हूं कि किसने बोला कि 75 इयर्स का कोई रूल bjp में है। आज नारायण राणे चुनाव लड़ रहे हैं, उनका उम्र कितना है? हमारा प्रदेश में ही बहुत सारे विधायक हैं जिसका उम्र 75 प्लस है। ये बात आपका दिमाग में है, लेकिन आप सुन लीजिए, modi जी पांच साल के लिए तो प्रधानमंत्री है ही, भगवान उनको लंबे आयु दे, और उनका हाथ से ही, उनका मार्गदर्शन से ही, उनका प्रधानमंत्री का काल में ही भारत अमृत काल में पहुंचे।
हम्म। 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 तो आप ये कह रहे हैं कि ये कोई रूल नहीं है, arvind kejriwal का फिगमेंट ऑफ इमेजिनेशन।
ये फिगमेंट ऑफ इमेजिनेशन है, बिकॉज कभी-कभी क्या होता है, कोई भी लोग रिटायर होते हैं फॉर वेरियस रीजन, मीडिया 75 इयर्स बोल देते हैं तो एक चल जाते हैं, लेकिन हमारा पार्टी का अंदर में कोई भी ऐसा रोल नहीं है।
हम्म।
लोग 75 इयर्स बियॉन्ड, इट इज ऑल आपका स्वास्थ्य कैसा है, आपका हेल्थ कैसा है।
हम्म।
कलराज मिश्रा जी गवर्नर है राजस्थान का, 75 प्लस इयर्स है। मैं आपको तमाम शख्सियत का नाम गिना सकता हूं जो 75 इयर्स का आगे भी काम किया है, कोई रूल नहीं है। जहां तक योगी जी का बात है, थोड़ी ही दिन पहले modi जी यूपी में थे।
हम्म।
modi जी ने क्या बोला कि योगी जी मेरा मुख्यमंत्री है।
योगी जी का बुलडोजर का साथ साथ योगी जी ने जो यूपी का ट्रांसफॉर्मेशन किया है उसका बारे में भी देश को जानना चाहिए। These are statement on record. अभी तिहाड़ में टीवी का फैसिलिटी उनको मिला था नहीं मिला था ये तो वही जाने।
अच्छा, rahul gandhi के चैलेंज की बात करते हैं। rahul gandhi ओपन चैलेंज दे रहे हैं प्राइम मिनिस्टर को, कह रहे हैं मेरे से आके बहस कर लीजिए।
बट देखिए, कल अगर मैं जाके अमेरिका जाता हूं और बोलता हूं ट्रम्प को कि मेरा साथ आप बहस करो, क्या ट्रम्प मेरा साथ बहस करेगा? पहला बात बताइए आप कौन है। एन राम एंड मदन लोकुर साहब का कुछ इनहेरेंट डेफिशिएंसी है। आप American system of electoral debate ये भारत में नहीं होता है।
हम्म, नहीं चलता।
कारण क्या है? American president is not accountable to senate. Senate में कभी ट्रंप और बाइडेन साथ साथ नहीं बैठता है। बट हमारे जो भारत का डेमोक्रेसी है इसमें इंदिरा गांधी जी और वाजपेयी जी हर दिन एक साथ पार्लियामेंट में बैठता है। सौ दिन से लेकर डेढ़ सौ दिन संसद चलता है। आपका पास इतना डिवाइस है,
हम्म,
you can indulge in a debate and PM is bound to response like a no confidence motion, motion on thank, thanks to the president. There are many devices where only PM reply. तो हमारा यहां में प्रेसिडेंशियल डिबेट हर दिन होते हैं पार्लियामेंट में। अगर आप अच्छा पार्लियामेंटेरियन है तो डिबेट हमेशा होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
क्वेश्चन इज, अगर rahul gandhi का प्रधानमंत्री जी का साथ इतना डिबेट करने का शक है, आप तो कर सकता था। कांग्रेस पार्टी ने वो मौका अधीर रंजन चौधरी को दिया, आपको क्यों नहीं दिया?
हम्म।
कांग्रेस पार्टी ने उनका प्राइमरी स्पीकर किसको बनाता है? अधीर रंजन चौधरी को बनाता है। अगर आपका पार्टी ने आपको मौका नहीं दे दिया है तो modi जी आपको मौका देगा। आप खड़गे जी को जाके पूछो, सोनिया गांधी को जाके पूछो कि मुझको लीडर ऑफ अपोजिशन आपने क्यों नहीं बनाया। अगर मैं लीडर ऑफ अपोजिशन होते थे या leader of the Congress parliamentary party होते थे, हर दिन मैं modi जी का साथ बहस करता था।
अब पार्टी, हाँ। हम्म,
बहस करने का बाद जब मौका मिला वो दिन भी जाके modi जी का सामने वो क्या क्या किया, जाके उनका कुर्सी पे आप तो देखा होगा। तो ये व्यक्ति एन राम और लोकुर साहब वो बाइडेन और ट्रंप को ढूंढ रहा है, बट वो भूल गया है भाई हमारा संसद में ही हर दिन बाइडेन और ट्रंप होता है। You can debate every day.
हम्म, हम्म,
तो ये जो सो कॉल इंटेलेक्चुअल है ना, उनका बहुत बड़ा समस्या है। ये या तो अमेरिका को कॉपी करना चाहते हैं या तो इंग्लैंड को कॉपी करना चाहते हैं। They don't look at India. इसका यही समस्या है।
अच्छा, rahul gandhi तो आपके फॉर्मर कॉलीग रहे हैं। rahul gandhi अब से 10 साल पहले और rahul gandhi अब 2024 के इलेक्शन कैंपेन में, आपको लगता है कि rahul gandhi का जो सपना है देश का प्रधानमंत्री बनने का, उसकी दिशा में थोड़ा भी आगे बढ़े?
मैं राहुल, राहुल, rahul gandhi का सपना क्या है उनका मैं प्राइवी नहीं हूं, लेकिन अगर आप मुझको बोले कि सोनिया गांधी का मैडम का जो भी प्रयास रहा राहुल को मैच्योर्ड बनाना, वो सक्सेस नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
इस बार चुनाव में भी वो सक्सेस नहीं हुआ,
क्यों?
फेल है। नहीं तो बोलते थे कि modi जी हमारा साथ डिबेट करो। तीन चरण का चुनाव खत्म हो गया, आपने पार्लियामेंट में डिबेट नहीं किया, अब बोल रहे अभी मेरा साथ डिबेट करो। You will be leader of a, आपका उम्र से भी कम संसद आपका साथ होगा, आपका साथ कौन जाके डिबेट करेगा, और लीडर भी आप नहीं है अभी तक। तो मेरा लगता है कि जो दिन rahul gandhi अमेठी से वायनाड चला गया, he lost everything as a politician.
हम्म।
हम लोग नहीं जाते थे,
हम्म।
जहां हारा हूं अगली बार चुनाव वहां ही जीतेगा।
हम्म।
मेरा एक बहुत ही पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं आपको शेयर करता हूं।
हम्म।
मैं जीवन का पहला चुनाव हार गया था, फिर मैं पीवी नरसिम्हा राव जी को मिलने गया था।
हम्म।
तो पीवी नरसिम्हा राव जी ने मुझको बोला था कि तुम चुनाव हारा है, ये तुम्हारे लिए मौका है, अभी तुम लोगों से पांच साल मिलते रहो, अगली बार तुम बहुत ज्यादा वोट से जीत जाएगा। And we stick to his, I stick to his advice in my formative period of politics.
हम्म।
Constituency change नहीं किया, टफ कॉन्स्टिट्यूएंसी थे, and today result is there before everyone. But आपने क्या किया, एक चुनाव हारा तो आप उत्तर से दक्षिण पहुंच गया, and that too in a constituency who is totally Muslim dominated constituency. आप राजनीति किसका सहारे करते थे, करते हो? Indian Union of Muslim League का सहारे आप राजनीति करते हो। आपका नामांकन में आप कांग्रेस का फ्लैग भी आप नहीं लेके जाते हो। ये कोई पॉलिटिशियन है?
वो तो कह रहे हैं रायबरेली जीत रहे हैं 5 लाख सीटों से,
देखो, रायबरेली जीतना अलग बात है, जीते ना जीते वो तो अलग बात है, वो तो ईवीएम बताएगा। अगर मैं पांच लाख बता दूंगा तब तो वो बोल देगा ये तो ईवीएम मैनेज करके रखा है।
नहीं तो आप भी तो 400 पार कह रहे हैं।
नहीं, हम तो साढ़े सौ पार बोल रहा है, वो तो पांच लाख वोट से जीतेगा बोल रहा है। If I take your statement on a face value, अगर मैं बोलूंगा नहीं नहीं मैं साढ़े लाख दस हजार वोट से जीतूंगा, तब वो बोलेगा मैंने ईवीएम मैनेज किया।
हम्म। अच्छा, वो क्या संविधान लेकर जाते हैं, वो कहते हैं आपको 400 सीटें इसलिए चाहिए क्योंकि आप कॉन्स्टिट्यूशन बदलना चाहते हैं।
हाँ देखो, bjp को कॉन्स्टिट्यूशन बदलने का जरूरत क्या है? bjp जो करना चाहते हैं वो तो सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में है। अगर आप हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है कि आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना पड़ेगा,
हम्म। हम्म।
आपको गो हत्या को आपको बंद करना पड़ेगा। फंडामेंटल ड्यूटीज में क्या लिखा है कि you have to contribute to the development of this nation, आपको ये देश का विकास में आपको अपना योगदान देना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
Now bjp कौन सा अलग बात बोल रहे हैं?
हम्म।
वो संविधान में ही तो bjp है। बाबा साहेब अंबेडकर जी ने जो बोल के गया है वही तो हमारा भाषा है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना है, वही तो हमारा भाषा है कि देश में पर्सनल लॉज नहीं रहेगा, वही तो हमारा भाषा है कि भाई भारत पाकिस्तान का अगर मैच होगा आप पाकिस्तान के लिए ताली मत बजाइए, भारत का विकास में कंट्रीब्यूट करो।
हम्म।
वो तो हमारा ही भाषा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। राहुल जो कॉन्स्टिट्यूशन दिखाता है लोगों को, ये मेरा तो नहीं लगता है उस कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट थ्री है। उसको खोल के आपको देखना चाहिए कि इसमें directive principle of state policy है कि नहीं। मैं देखना चाहता हूं कोई दिन अगर मौका मिले तो।
हम्म। हम्म।
मेरा लगता है वो पेजेस नहीं है उसमें।
<laughs> तो आप कह रहे हैं कि वो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन लेके नहीं जाते सुविधा के हिसाब से।
मेरा डाउट है ना, मेरा लगता है वो जो कॉन्स्टिट्यूशन दिखाता है उसमें काफी पेजेस नहीं है।
हम्म। ओके।
किसलिए? जो bjp है, bjp का कोर आइडियोलॉजी है, ये भारत का संविधान से ही है।
हम्म।
हमें क्यों संविधान बदलना चाहिए जब हम जो चाहते हूं वो सब कुछ संविधान में है, तो हमें क्यों संविधान बदलना है?
अच्छा, वो कह रहे हैं कि जब आपने इतना काम किया, हिंदू मुसलमान करते हैं आप लोग, हर स्पीच में जाके राम मंदिर बताते हैं।
वो तो, वो तो करना पड़ेगा, क्यों करना नहीं पड़ेगा? हमारा देश का जो बंटवारा हुआ वो तो रिलीजियस लाइन में ही हुआ।
हम्म।
हमारा देश से पाकिस्तान कैसे बना? तो पाकिस्तान बना on Hindu Muslim plank.
Hmm.
Now Pakistan का साथ एटॉमिक वेपन है मान लीजिए, तो हमें भी एटॉमिक एनर्जी डेवलप करना पड़ेगा।
हम्म।
पाकिस्तान का कश्मीर पॉलिसी क्या है, उसका काउंटर में हमारा पॉलिसी हमें बनाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाकिस्तान का पास पीओके है, हमको लेना है कभी ना कहीं।
हम्म। हम्म।
तो हमारा जो पॉलिटिकल इंडिया का जो भारत का जो पॉलिटिकल फाउंडेशन है उसमें Hindu Muslim conflict is a inherent things.
हम्म। Okay.
अभी हम देश को एक आधार पर लेके जाना चाहता हूं जहां कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व होता है।
देश में शुरुआत ही हुआ हिंदू मुसलमान कॉन्फ्लिक्ट से, तो ये बात कोई नया बात नहीं है कि हमारा देश में कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, वो तो था, you have to admit, but प्रयास हुआ ये कॉन्फ्लिक्ट कम होते जाए।
हम्म। हम्म।
एक बार यूनिफॉर्म सिविल कोड आ जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट कम हो जाएगा। एक बार 370 खत्म हो गया, बहुत सारा कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो गया। एक बार राम मंदिर बन गया, कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो गया। आगे जाके कृष्ण जन्मभूमि हमें दे दो और ज्ञानवापी हमें दे दो, कॉन्फ्लिक्ट कम हो जाएगा। हमारा तो एफोर्ट ही है कि कॉन्फ्लिक्ट रिड्यूस करो, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट नहीं है आप वो बोल नहीं सकते है। देश का विभाजन का आधार ही तो वो कॉन्फ्लिक्ट रहा,
नहीं, लेकिन वो कॉन्फ्लिक्ट अब देश के भीतर आप क्रिएट कर रहे हैं या असदुद्दीन ओवैसी जैसे?
वो भीतर से ही तो कॉन्फ्लिक्ट हुआ ना। आज भी तो हमारा देश में कॉन्फ्लिक्ट है, अभी भी तो को, कोई सारे कश्मीरी बोलते हैं कि देश को आजाद दो, कश्मीर को आजाद करो। That element still exist within the country. अभी भी तो देश में बहुत सारे मिलिटेंट हैं जो देश में आके बम दे देते हैं, and you know about their religion. तो दैट कॉन्फ्लिक्ट स्टिल एग्जिस्ट, सबका साथ नहीं। जो आपका इथोस को इंडिया एज ए नेशन जो लोग अभी भी एक्सेप्ट नहीं किया है, उनका साथ तो आपका कॉन्फ्लिक्ट है ही।
हम्म।
वो कॉन्फ्लिक्ट नहीं है कौन बोला है?
हम्म।
हमारा सारा एफोर्ट ही है इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट नहीं है ये बोलना, बोलना झूठ है।
हम्म। Okay.
That conflict exist in various level. कोई हिंदू नहीं चाहते कि भारत में कोई आजाद कश्मीर बने, लेकिन may be minimum, but a minimum percentage of Muslim feels that there should be Azad Kashmir. कोई हिंदू लीडर नहीं है भारत में जाके बोलता है पाकिस्तान का साथ बात करो, बॉर्डर खोल दो, but Farooq Abdullah still exist, Mehbooba Mufti exist in this country. So ये एक कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन का फेज है, एंड कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन का तरफ अब जब जाएगा तो कॉन्फ्लिक्ट का बात तो जिगर आएगा ही आएगा।
हम्म। ठीक है, आप कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं। यहाँ पे मेरा सवाल ये है, जो अभी आपने जिक्र किया, पाकिस्तान पे मैं लौटूँगी वापस क्योंकि हम हिंदुत्व की बात कर रहे थे। अ, अभी नाना पटोले ने कहा कि आपने ऐसा राम मंदिर बनाया है कि उनको शुद्धिकरण कराना पड़ेगा।
अभी शुद्धिकरण नाना पटोले का और एक लाइन आगे बोलिए, उन्होंने बोला हम लोग शुद्धिकरण करवाऊँगा।
जी।
कांग्रेस पार्टी का लीडर कौन है? सोनिया गांधी। सोनिया गांधी का रिलीजन क्या है कोई जानते हैं? Is she a practicing Hindu?
सोनिया गांधी राम मंदिर का कैसे शुद्धिकरण करेगा बताइए। How she can take initiative, वो कैसे राम मंदिर शुद्धिकरण का इनिशिएटिव ले सकता है until you are a practising Hindu. तो मैं नाना पटोले को पूछना चाहता हूं, भाई आपका मैडम का रिलीजियन आप पहले मुझे बताओ, फिर जाके आगे होगा कि आप राम मंदिर में अंदर भी जा सकते हैं नहीं जा सकते हैं, एक अलग बात है, मंदिर कमेटी निर्णय लेगा, लेकिन आप शुद्धिकरण तो नहीं कर सकते उनका। पहले तो देश को बताओ आप हिंदू है कि नहीं।
हम्म।
मैंने तो लास्ट पांच साल उनको कोई हिंदू मंदिर में नहीं देखा। हो सकता है she might be a Hindu, I do not want to dispute, but कम से कम तो राम मंदिर शुद्धिकरण का पहले कम से कम तो अपना नेता का रिलीजियन तो बताओ देश को।
नहीं, लेकिन जो ऑपोजिशन के लीडर्स हैं, शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा अब जाते नहीं लोग राम मंदिर में, रामगोपाल यादव ने कहा अशुभ है, बेकार है।
देखो, आप, आप जितना राम का खिलाफ आप बोलेगा, आप राम मंदिर जाते नहीं हो, आप कैमरा लेके जाओ ना, देखो ना राम मंदिर में लोग जाते कि नहीं जाते। ये लोगों का दिमाग में है कि हम नहीं जाते मतलब कोई नहीं गया। They want to think themselves as omnipotent कि हम नहीं गया मतलब कोई नहीं गया। तो लाखों लोग डेली नहीं जाते राम मंदिर में। आप जो दिन भारत का राष्ट्रपति महोदया राम मंदिर में गया, नेक्स्ट डे आपने अनाप शनाप बोलना शुरू, शुरू कर दिया।
हम्म।
आपका भाग्य भी होना पड़ेगा ना राम का दर्शन के लिए। अगले जन्म में कुछ पुण्य किया होगा तभी तो राम का दर्शन मिलेगा।
हम्म।
शत्रुघ्न सिन्हा जी कुछ पुण्य किया कि नहीं किया तभी तो उनको मौका मिलेगा राम मंदिर जाने का। हम लोग ऐसे बात बात में बोलो, बोलता हूं ना, बोलोवा आते हैं माँ का वैष्णो देवी में तभी जाते हैं, तो बोलोवा आते हैं, तो बोलोवा भी तो आना पड़ेगा आपके लिए।
हम्म, जब माँ का बुलावा आता है। हम्म।
लोग तो ऐसा नहीं जा सकता है। मेरा भी आज तक जाने का सौभाग्य नहीं हुआ है, बुलवा नहीं आया है, मैं भी अभी तक नहीं गया हूं। Although I have full devotion, मैं जाना चाहता हूं, लेकिन कोई ना कोई ऐसा हो जाता है मैं अभी तक जा नहीं पा रहा हूं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब अभी तक भी मेरा भाग्य में नहीं लिखा है रामलाला का दर्शन का।
हम्म। That is so honest.
नहीं, वो वही है, जब राम बुलवाएगा तभी तो आप जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये लोगों को राम बुलाएगा, मेरा तो डाउट है।
आपके डियर फ्रेंड असदुद्दीन ओवैसी की बात करते हैं। अभी उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, वो आपने डिबेट देखी होगी, 15 मिनट वर्सेस 15 सेकंड जो नवनीत राणा ने कहा, फिर उनका वर्सेस 1 घंटा, फिर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि अपने दिल्ली वाले पप्पा से पूछो कि मुझे कहाँ आना है, बोले मेरा भाई तोप है, छोटे छोटे कहते हैं मेरा भाई तोप है, मैंने रोक रखा है, बोलूंगा तो टी ट्वेंटी खेलने लगेगा।
नहीं, देखो, मेरा तो, मेरा तो विनती है उनको आप छोड़ दीजिए।
आप रुकवा के मत रखिए, आप उनको छोड़ दीजिए, फिर मुन्ना का हम लोग ख्याल कर लेगा। आपका मुन्ना है ना, तो हम उसको प्यार मोहब्बत जो ही देना है हम लोग दे देगा उनको। आप छोड़ दीजिए उनको, ऐसे रुकवा के मत रखिए, वो सेहत के लिए खराब होता है।
अच्छा, ये कहते हैं वो, और आप पे ये आरोप लगता है सर कि आप मियां मुसलमान को बहुत डराते हैं। आप कभी एनआरसी, कभी सीएए, कभी उनके मदरसे, कभी उनकी शादी, कभी उनके बच्चे।
नहीं देखो, मैं गलत कहाँ बोलता हूं कि आपका बच्चा कितना होना चाहिए, दो तीन जितना को आप एडुकेशन दे सकते हो, तो वो बोलने में गलत क्या है? आज आसाम का तीन सौ मुसलमान बच्चा मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरी पढ़ता है, मदरसा नहीं जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये क्या है मतलब? ये मैंने कोई गलत एडवाइस दिया? मेरा एडवाइस का कारण ही आज कौम को तीन सौ डॉक्टर मिल रहे हैं।
हम्म।
मैंने एडवाइस क्या दिया कि बच्चा को आप छोटे उम्र में शादी मत करवाए। It is a legal advice जो संविधान हमें अथॉरिटी देता है, कानून अथॉरिटी देता है कि आप शादी कम उम्र में मत करवाओ, और स्टेट को देखना है कि कोई भी कम उम्र में शादी नहीं होता है।
हम्म।
I am just discharging my role as a chief minister. कोई तो प्रिवेलेंट प्रैक्टिस का खिलाफ आप बोलेगा, लोग सोचेगा आप डरवा रहा है, But that is the mandate of the law.
हम्म। Hmm.
Police जो लॉ एनफोर्समेंट के लिए जाते हैं, कोई लोग पुलिस से डरता है, लेकिन पुलिस नहीं चाहते कि मुझसे डरो, पुलिस चाहते कि मुझसे कोऑपरेट करो।
हम्म।
हमारा भी यही है, हम नहीं चाहते कि मुझे डरो, लेकिन अगर मैं कानून का बात बोल रहा हूं तो मुझे कोऑपरेट करो।
हम्म। हम्म। आप कानून के नाम पर कोऑपरेशन की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो थोड़ी देर पहले आपने पाकिस्तान का जिक्र किया, मुझे याद है फारूक साहब का भी आपने जिक्र किया था, फारूक अब्दुल्ला ने कहा पाकिस्तान ने चूड़ी नहीं पहन रखी है।
नहीं, आप जाइए पाकिस्तान में जाके देख के आइए क्या पहनते हैं पाकिस्तान। चूड़ी नहीं तो कुछ तो पहनना होगा। तो फारूक अब्दुल्ला को after the election free tickets वगैरह दे देना चाहिए। वो जाके हमें आके बताओ क्या पहन के रखा है। मैं भी हमारा गलती होगा, हम लोग हम लोग सोचते हैं कि वो चूड़ी पहन के रखा है, मैं भी और, और कोई दूसरा चीज पहन के रखा हुआ है।
हम्म।
फारूक अब्दुल्ला साहब को एंट्री मिल जाएगा, वो जाके देख के आके हमें बताओ क्या पहन के रखा है, कुछ तो पहन के रखा होगा ना।
हम्म। हम्म। अच्छा, मणिशंकर अय्यर कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पास बम है, गिरा देगा, सात सेकंड में अमृतसर पहुंच जाएगा, बात करो पाकिस्तान से।
देखिए, मैं तो मैं तो ये मानता हूं कि उनका पास बम था, लेकिन जो देश का भी अनाज खरीदने का पैसा नहीं है, क्या वो बम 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 के बैठा हुआ है?
हम्म।
वो बम फूटेगा?
बम को भी तो आप मेंटेन करना पड़ेगा, बम का पीछे भी तो आपको खर्चा करना पड़ेगा। क्या पाकिस्तान का साथ वो पैसा है आज? तो मणिशंकर अय्यर को पहले ये खबर लेना चाहिए कि वो बम अभी भी बम होके बैठा हुआ है कि नहीं होता है। मेरा तो डाउट है वो बम अभी है।
अच्छा, एक और मैं आपसे बात कर रही हूँ अभी और आप इतना कैंडिडली मुझसे बात कर रहे हैं, तो मैं ये कह रही थी आपको, मैं देख रही हूँ सैम पित्रोदा साहब कह रहे थे कि नॉर्थ ईस्ट के लोग चाइनीज लगते हैं, मुझे तो आप बिल्कुल मेरे जैसे लग रहे हैं, भारतीय। आपने आप
देखिए ये क्या है, Sam Pitroda is a conscience keeper of Rahul Gandhi.
Hmm
Foreign भी जाते हैं तो दोनों एक साथ ही रहते हैं, यही अनाप शनाप बात दोनों साइड करते रहते हैं।
हम्म हम्म
इसलिए rahul gandhi भी कभी आलू से सोना वाला बात बोल देता है, सैम पित्रोदा भी बोल देता है इसको चाइनीज जैसा लगता है, इसको अरब जैसा लगता है। But these are outcome of their drawing room discussion. दोनों यही सब बात ही करते रहता है हर वक्त।
हम्म। दादा मेरे लास्ट थ्री क्वेश्चंस है, आप सामने आए तो मैं सवालों को लेके थोड़ा सा ग्रीडी हूँ और मुझे पता है आप टाइम प्रेस्ड भी हैं, लेकिन फिर भी मैं आपकी इजाजत से वो सवाल पूछ रही हूँ। अभी एक प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार जो कमेटी है उसकी एक रिपोर्ट आई थी दादा, उसमें ये कहा गया कि करीब 8% हिंदू 1950 के मुकाबले डाउन हुए और जो माइनॉरिटी थी खासतौर पे जो मुसलमान थे वो करीब करीब 14% बढ़े।
नहीं, मेरा लगता है आई कम फ्रॉम असम, मैं असम का बात बोल सकता हूँ।
हम्म
प्रति 10 साल में असम में हिंदू ग्रोथ होता है at the level of 14% और मुसलमान ग्रोथ होता है 29 टू 34%।
हम्म
मतलब हर 10 साल हमसे मुसलमान आबादी 10% क्लियर ऊपर बढ़ रहा है। 75 साल हो गया तो असम में कुल मिला के 75% आगे गया है।
हम्म
देश का भी बाकी जगह का हालत यही होगा।
हम्म
तो ये जो रिपोर्ट है ये स्टेटिस्टिकल रिपोर्ट है, लेकिन मैं मुसलमान कौम को बात एक बात बोलना चाहूंगा कि देखो नंबर से कुछ नहीं होता है।
हम्म हम्म
अब बढ़ा है नाउ मैं क्या कर सकता हूं, यू हैव ए लिबर्टी, आपने किसी को जन्म दिया है, लेकिन शिक्षा दीजिए, इसको आपने क्वालिटी इंप्रूव करवाइए।
हम्म ये इसमें क्या घुसपैठी भी है? हम्म
क्वांटिटी से you can not take over India, quality बढ़ाइए।
hmm दादा इसमें मैं, क्योंकि आपने असम का जिक्र किया, इसमें क्या ये पॉपुलेशन ही बढ़ रही है, आपको लग रहा है ये आंकड़ा घुसपैठ की वजह से भी तेजी से ऊपर जा रहा है?
देखिए इसमें हमारा मेरा
और क्या आपको लगता है दादा, ये भी आप इनकॉर्पोरेट कीजिएगा, मुझसे कई पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने पूछा क्या 50 साल बाद इंडिया मुगलों के काल में चला जाएगा जहां पे मुस्लिम्स डोमिनेट करेंगे?
नहीं, आप नहीं, आप देखो there is a two level of demography जो चेंज होता है दोनों कारण में होता है। एक है इंटरनल चेंजेस, जो मैं भारतीय हूं, लेकिन आज हिंदू कपल एक बच्चा का जन्म देता है, एंड इफ मुसलमान नौ बच्चा का जन्म देते हैं, I don't know, I have not verified it, मान लीजिए तब भी आठ का वेरिएशन हो जाएगा।
हम्म, हम्म,
मैं एक रीजन बता रहा हूं। फिर you have a expose border,
हम्म,
at least Bengal and Bangladesh का बीच में बॉर्डर का बहुत ही सिस्टम अभी भी बहुत ही आ, जो होना चाहिए अभी भी वो नहीं है। मेघालय का बॉर्डर, असम का बॉर्डर पोरस है, many area still not being guarded. So Delhi में, झारखंड में जो नया आबादी आप देख रहे हैं, these are result of घुसपैठ।
हम्म,
सो आपका दो रीजन से बढ़ता है, घुसपैठ का कारण भी बढ़ता है और आपका जो बर्थ रेशियो है वो हिंदू से ज्यादा है। सो दोनों रीजन से बढ़ते हैं।
ठीक है, प्रियंका गांधी वाड्रा की बात कर ले, rahul gandhi पर तो आपने काफी डिटेल में बात करी। वो कह रही हैं कि उनके भाई कायर नहीं है, डरपोक नहीं है, modi जी कायर और डरपोक हैं।
नहीं भाई, उनका भाई क्या है उनसे हम क्यों सर्टिफिकेट ले? घर में हो सकता है वो कायर नहीं है। हमारा भी नटवर सिंह तो लिख के गया था कि he took out a pistol Sonia Gandhi को पीएम नहीं बनने के कारण। There is a history, there is a book written by Natwar Singh. तो शायद वो घर में कायर नहीं है, वो तो भाई बहन का बात है, कौन ज्यादा हावी है, लेकिन हमें उनसे क्या मतलब है? कायर नहीं है तो क्या आप जाके ब्रूसली जैसा फाइट करेगा, बॉक्सिंग रिंग में जाएगा? आपको क्या करना है? मतलब what signal you want to send कि modi जी आपसे मेरा भाई ताकतवर है और बॉक्सिंग रिंग में मेरा भाई सबको खा जाएगा, ये बोलना चाहते हो आप?
नहीं, वो कह रही हैं, हाँ,
क्या बोलना चाहते हैं? मतलब मीनिंग क्या है कि मेरा भाई डरपोक नहीं है? What is the meaning of that signal? आपका भाई डरपोक नहीं है, इसीलिए तो ये सारे कुछ काम कारनामा करते रहते हैं।
तो वो तो ये भी, हम्म,
डरपोक होते थे तो वो बहुत काम नहीं करते थे। जो आदमी खुद बेल में है वो करप्शन का खिलाफ बोलते हैं। अगर वो डरपोक होते थे, कुछ भी सेल्फ रेस्पेक्ट होते थे, he would have remain silent. पहले हर दिन में अनिल अंबानी को गाली देते थे, आजकल तो नाम भी नहीं लेते हो, भूल गया आप अनिल अंबानी को। अभी आप डरपोक है या नहीं, आप अनिल अंबानी से आप डर गया, तो इसीलिए आप उनका नाम अभी नहीं लेते हो।
वो ये भी कह रहे हैं कि bjp को इस बार सबसे बड़ी शिकस्त मिलने वाली है, स्पेशली उत्तर प्रदेश में।
देखिए, दैट इज, वो तो अपना उइज है, लेकिन उन्होंने क्या किया कि अगले बारह दिन में अमेठी और रायबरेली में ही रहूंगा। मतलब क्या है? आपको बोलना चाहिए था अगले दस दिन में यूपी में रहूंगा, तो आपने तो तेरी तेरी हमें दे ही दिया कि except Amethi and Raebareli all yours, हम तो खाली बारह दिन इधर ही रुकूंगा।
तो मतलब क्या है?
हम्म।
सारे ठीक है, वो दोनों में हम आपको फाइट करेगा, बाकी तो सीट आपने हमें दे ही दिया।
ठीक है, लास्ट सवाल है। संजय निरुपम ने कहा कि औरंगजेब को महाराष्ट्र में गाड़ दिया गया तो नरेंद्र modi क्या चीज है? इब्राहिम मूसा जो कि मुंबई ब्लास्ट में आरोपी है, वो कैंपेन कर रहा है उद्धव ठाकरे की पार्टी के लिए, कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं आप?
आप देखिए, संजय निरुपम अभी शिवसेना में ज्वाइन किया है, हमारा अलायंस पार्टनर है, तो हमें उनका ऊपर टिप्पणी करना ठीक भी नहीं है और टिप्पणी नहीं करना चाहिए।
हम्म। ओके। बहुत बहुत शुक्रिया सर इस साक्षात्कार के लिए, इतनी कैंडिडली बात करने के लिए, एंड मेरी तरफ से बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
Thank.